नमस्कार मेरे प्यारे किसान भाइयों, मैं विकास गौड़। आज इस वीडियो में मैं जो आपको बताने वाला हूं ये आपको पूरा अच्छी तरह समझना है, फिर आप कोई भी निर्णय ले सकते हो, क्योंकि इस समय कुछ तो अफवाह चल रही है और कुछ इसमें सच भी है। लेकिन हमें आखिर करना क्या चाहिए, सोचना क्या चाहिए, समझना क्या चाहिए, आज इस वीडियो में काफ़ी कुछ अच्छा आपके लिए मिलने वाला है। अब काफ़ी लोग कहेंगे कि ये तो हम भी जानते हैं, या काफ़ी कहेंगे कि हम खुद अपने आप में स्मार्ट हैं। मैं बिल्कुल जानता हूं कि आप बिल्कुल स्मार्ट हो, आप खुद जानते हो, लेकिन कुछ हमारे किसान भाई हैं जिनको काफ़ी लोग अफवाह में फंसा लेते हैं या कुछ भी उनके साथ प्रॉब्लम कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं जो आपको बताने वाला हूं, इसको एक एक बात को आपको समझने की कोशिश करना है। तो देखिए, सबसे पहले दोस्तों आपको एक इस समय एक अलग चीज़ चल रही है कि हर जगह आलू, कच्ची जो आलू की फसल है वहाँ जो लगी हुई है वो खत्म हो रही है या बारिश से वो खत्म हो गई। अब इसकी वजह से क्या है कि आलू 1200, 1400, 1500 बिकने वाला है। काफ़ी लोगों के मुंह से आपने ये शब्द जरूर सुने होंगे, लेकिन मैं आपके लिए इसमें सच बताने वाला हूं कि जो लोग अगर आपसे 1200, 1500 कह रहे हैं तो वो एक भविष्य की बात है, इतना तो हम भी नहीं बता पा रहे हैं, तो वो पता नहीं कहाँ से बता रहे हैं। तो ये बिल्कुल सही बात है उनकी कि 1200-1500 बिकने वाला है। तो आप लोगों से मेरी पहली तो यही रिक्वेस्ट है, यही सलाह है कि अगर आपके पास 500 पैकेट है, 1000 पैकेट है, उनमें से आधा आलू आप उस भाई को एक हज़ार रुपये में बेच दीजिए जो आप पे सैंतीस सतानवे आलू है, क्योंकि उनकी नज़र में तो वो आलू 1200-1300 बिकने वाला है। तो उनमें से 500 पैकेट आप एक हज़ार रुपये के रेट में उनको दे दीजिए जो इस बात को आपसे कह रहे हैं। तो पहली बात तो दोस्तों यहाँ पे ख़त्म होती है। अब दूसरी बात यह है कि क्या ये जो अफवाह चल रही है, यानी punjab डूब गया या ऊना डूब गया, ये कुछ खबर कैसी है, क्या ये सच है या झूठ है? तो आपके लिए मैं बता दूं, ऊना में अभी तक भी कोई ऐसी भारी बारिश नहीं पड़ी है जिससे उनके लिए कोई नुकसान हो। और जो होशियारपुर के जो किसान हैं उनका जरूर नुकसान हुआ है, लेकिन नुकसान तो हर किसान का हुआ है, चाहे उनके घर पे बीज रखा हो चाहे खेती में उन्होंने गाड़ दिया हो। जिनका खेत में बीज गड़ा हुआ है उनको ज़्यादा नुकसान हुआ है, जिनका भी घर बीज है उनको थोड़ा कम नुकसान हुआ है, लेकिन नुकसान तो देखो सभी का होता है। और मैं आपके लिए इसमें भी एक सच बता दूं कि हर कोई किसान सही या आप किसान सही या मैं किसान सही, हम सब यही चाहते हैं अगर हमारी फसल बारिश या किसी भी कारण अगर बर्बाद हो रही है तो उसको कुछ हद तक हम बचाने की कोशिश जरूर करते हैं। यानी जहां पे हमारा 100% नुकसान होने वाला है तो उनमें से हम सोचते हैं कि कम से कम 50% नुकसान हो, 50% फसल हमारे पास फिर भी आ जाए। तो यही मैं आपको एक अपने एग्जाम्पल के रूप में धान में बताने वाला हूँ। मेरे धान कटे हुए पड़े थे और वहाँ पे पानी ज़्यादा बारिश पड़ने से कुछ धान किल्ले भी दे रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा नुकसान है, लेकिन मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि उनमें से कुछ नहीं है तो 50% 70% तो मेरा माल मेरे पास आ ही जाए। ऐसे ही जो aalukikheti करते हैं उनको भी यही है कि मेरा कुछ नहीं है तो पचास परसेंट आलू तो बची जाए। इसका मतलब यही है कि जो उनका 60 पैकेट बीघे का आलू निकलेगा तो वो कम से कम 30 या 35 कट्टे बीघे का निकल आएगा या इससे कम निकल आएगा, लेकिन वो इतना पैसा लगाने के बाद वो ऐसे नहीं है कि अपने आलू को पूरी तरह खत्म ही कर देंगे। वो भी काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, लेकिन काफ़ी लोग उनकी मेहनत पे आज हंसी उड़ा रहे हैं कि उनका आलू ख़राब हो गया, हमें मज़ा आने वाला है कि 1200 बिकेगा, 1500 बिकेगा। देखिए आलू मेरे पास भी है, मैंने आपसे पहले ही बोला कि मैंने 90% आलू बेच दिया, केवल 10% बचा है।
आलू मेरे पास भी है, लेकिन मैं बिल्कुल ऐसा नहीं सोचता हूँ कि ये होने वाला है कि वो होने वाला है कि किसान की फसल बर्बाद हो जाए। मैं जो आपके लिए आज बता रहा हूँ इनको थोड़ा समझने की कोशिश कीजिए। मैं भी आपको बिल्कुल क्लियर नहीं कह रहा हूँ कि नहीं यही होने वाला है या वो होने वाला है। तो दोस्तों आपको एक बात और मैं बताऊं कि ज़्यादातर जो इस समय नुकसान देखा गया धान में, जो आलू की खेती करते हैं उनकी फसल ज़्यादा जल्दी आगे पकी हुई थी, उनका ही सबसे ज़्यादा नुकसान देखा गया है, या जो सरसों की खेती करने वाले किसान हैं उनका ही ज़्यादा नुकसान देखा गया है। बाकी देखो मेरे गांव में तो कोई भी नुकसान नहीं है, मेरे अलावा सभी लोगों के धान अभी बाल निकल रही है या खड़े हुए हैं। तो यही आपको हर जगह दिखेगा। कुछ जगह भारी बारिश पड़ने से या हवा के साथ बारिश पड़ने से वहाँ पे ज़्यादा नुकसान है। तो फिलहाल आपके लिए बस यही करना चाहिए कि अपने कोल्ड में ज़रूर जाएं और वहाँ पे देखें। अगर आपको लग रहा है कि मेरा आज रेट सही लग रहा है तो बेचें, अगर नहीं लग रहा है तो कुछ और देख सकते हो कुछ टाइम के लिए। लेकिन अगर आप ये सोचें कि नहीं मैं तो अब लास्ट में बेचूंगा या तो कुछ होने वाला है या ये होने वाला है, तो इसके लिए भाई आप खुद जिम्मेदार हो। आप ये नहीं कह सकते कि आपने ये बताया कि उन्होंने ये बताया। तो कुछ किसान भाई हमें ये भी कह रहे हैं कि भाई हमारे यहाँ तो अभी तक भी रेट नहीं बढ़ रहा है इतना कुछ होने के बावजूद भी। तो भाई इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अपने कोल्ड में ज़रूर जाके देखिए, अपने कोल्ड की स्थिति का जायजा लीजिए कि हमारे कोल्ड में आखिर अभी आलू बचा कितना है। क्योंकि 2021 में आपने केवल सोशल मीडिया को ही देखा था कि वहाँ नुकसान दिखा रहा कोई, कि कोई वहाँ नुकसान दिखा रहा है, कि कोई 1500 कोई 2000। इन चक्करों में पड़ने की जगह पहले अपने कोल्ड का खुद जायजा कर लें, तब आगे उनकी बातों पर ध्यान देने की कोशिश करें कि आखिर होने वाला क्या है। मैं बिल्कुल यही कहूँगा कि आप पूरा आलू बिल्कुल मत बेचिए, इसमें से कुछ आलू आप जरूर रखिए क्योंकि आगे कुछ भी और हो सकता है। पूरी सोशल मीडिया को आप जरूर देखें और अपने दिमाग का जरूर यूज करें। अब काफ़ी लोग कहेंगे कि आप तो यहीं बैठे बैठे बातें बना रहे हो और आप तो कहीं जा नहीं रहे। भाई मैं बिल्कुल जाता, पहली बात तो मेरे धान में प्रॉब्लम है और दूसरी बात जो मुझे इस समय जानकारी मिली है उसके आधार पर मुझे अभी जाना कुछ भी सही नहीं लगा है, इस वजह से मैंने नहीं गया हूँ। हालांकि आपके लिए कुछ मैं भी अलग दिखाऊंगा, आप टेंशन मत लीजिए और आपके लिए इस चैनल पे कुछ अलग हटके जरूर मिलता रहेगा। तो आज आप जानते हैं आज के आलू के भाव, क्योंकि उनमें भी जानने से आपको कुछ अलग ही महसूस होगा। तो चलिए दोस्तों अब जानते हैं आज के आलू के भाव के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पानीपत हरियाणा के बारे में। यहाँ पे चिप्सोना आलू आज बिका है नौ सौ से एक हजार रुपये पैकेट, यहाँ पे बीस रुपए की लगभग गिरावट है। अब उस गिरावट का ये कारण है कि यहाँ पे जो गाड़ी की संख्या है वो तीन गाड़ी आज ज़्यादा आई है चिप्सोना की कल की अपेक्षा। तो सैंतीस स्थान बिका साढ़े छः सौ से साढ़े सात सौ रुपये पैकेट, ख्याति बिका छः सौ से लेकर सात सौ रुपये पैकेट और पुखराज बिक रहा छह सौ से लेकर पौने सात सौ रुपये पैकेट। अब बात करते हैं दिल्ली के बारे में। तो दिल्ली में सैंतीस स्थान में बिका है आठ सौ से लेकर साढ़े आठ सौ रुपये पैकेट वीआईपी क्वालिटी का। और चिप्सोना की बात करें तो चिप्सोना बिका साढ़े आठ सौ से लेकर नौ सौ रुपये पैकेट। और चौड़ौसी और सम्मल चौड़ौसी वाला जो चिप्सोना वो बिका साढ़े नौ सौ से लेकर एक हज़ार या एक हज़ार बीस रुपये तक अच्छी क्वालिटी का, वीआईपी क्वालिटी का। और सूर्या की बात करें तो सूर्या बिका है नौ सौ से लेकर साढ़े नौ सौ रुपये पैकेट या एक हज़ार रुपये पैकेट तक भी बिका है अलीगढ़ हाथरस वाला। और तुम्हारी चौड़ौसी वाला बिका है एक हज़ार पचास से लेकर बारह सौ, साढ़े बारह सौ रुपये पैकेट वीआईपी क्वालिटी का।
अब बात करते हैं हम बिहार की। तो बिहार में समस्तीपुर में जो कोल्ड में आलू बिक रहा है वो आज यहाँ पे कुछ गिरावट देखी गई है। बिहार में बारह सौ रुपये कुंटल आलू बिका है, जो कल सवा बारह, साढ़े बारह सौ रुपये मैंने बताया था, आज बारह सौ ही बिका है वहाँ पे। और बहादुरगंज की बात करें तो बहादुरगंज में मंडी में बिका है सत्रह सौ से लेके अठारह सौ रुपये कुंटल और किशनगंज में बिका है पंद्रह सौ से लेके सोलह सौ रुपये कुंटल। अब बात करते हैं राजस्थान की। राजस्थान के जयपुर की बात करें तो चौदह से लेके सोलह रुपये किलो, वीआईपी क्वालिटी है तो सत्रह रुपये किलो, इससे ज़्यादा आलू आज तक भी नहीं बिक रहा है वहाँ पे। अब इसके बारे में मैं कल आपके लिए जो इन्फॉर्मेशन दूंगा उसको भी आप जरूर देखना कल की वीडियो में। तो फिलहाल अभी और भाव के बारे में जान लेते हैं। अब जानते हैं आ, कुछ साउथ की मंडियों के बारे में। तो अगर मुंबई की बात करें तो सत्रह से बीस रुपये किलो बिकी है। पुणे में आज शनिवार है तो छुट्टी रहती है। अब बात करते हैं बेंगलोर के बारे में। तो बेंगलोर में आज फिर से काफ़ी ज़्यादा अच्छी आवक है, जिसकी वजह से वहाँ हसन का तो बिका है पंद्रह से लेकर छब्बीस रुपये किलो, जो कि कल वाला ही रेट है। लेकिन यहाँ पे आगरा का आलू है उसमें कुछ गड़बड़ दिखी है, यानी गिरावट दिखी है हमें। सैंतीस सतानवे बिका बाईस से लेकर तेईस रुपये किलो और तीन सौ दो बिका है उन्नीस से लेकर बाईस रुपये किलो। अब यहाँ पे गुजरात के एलआर की बात करें तो वो बिका चौबीस से लेकर तीस रुपये किलो और मध्य प्रदेश के चिप्सोना की बात करें तो बाईस से लेकर छब्बीस रुपये किलो और ज्योति की बात करें तो बीस से लेकर बाईस रुपये किलो। अब यहीं पे बात करते हैं मेट्टुपालयम तमिलनाडु के बारे में। तो तमिलनाडु में हसन का बिका एक हज़ार से लेकर साढ़े ग्यारह सौ रुपये पैकेट, जो कि पैंतालीस किलो की वहाँ तोल रहती है। और आगरा का बिका है नौ सौ से लेकर ग्यारह सौ रुपये पैकेट, ये भी पैंतालीस किलो की तोल है। और गुजरात का बिका है नौ सौ से लेकर साढ़े ग्यारह सौ रुपये पैकेट। और यहाँ पे इंदौर का बिका है आठ सौ से लेकर नौ सौ रुपये पैकेट। ये दोस्तों यहाँ पे लगभग पैंतालीस किलो की तोल है और लगभग आज तिहत्तर गाड़ी है वहाँ पे। अब बात करते हैं यूपी की कुछ मंडियों के बारे में। तो लखनऊ में बिका है सोलह सौ से लेकर साढ़े सत्रह सौ रुपये कुंटल और हापुड़ में बिका है सोलह सौ से लेकर सत्रह सौ रुपये कुंटल और बुलंदशहर में बिका है सोलह सौ से साढ़े सोलह सौ से लेकर साढ़े सत्रह सौ रुपये कुंटल। अब बात करेंगे यहीं पे कुछ बाराबंकी और कन्नौज के बारे में। तो कन्नौज की बात करें तो 500 से लेकर साढ़े पाँच सौ रुपये पैकेट बिका है। यहाँ पे भाड़ा व्यापारी को देना है, जो कोल्ड का रेट है। हॉलैंड की बात करें तो लगभग छः सौ रुपये के आसपास यहाँ पे बिक रहा है, छः सौ रुपये, छः सौ बीस रुपये। अब यहीं पे बात करते हैं बाराबंकी की। तो बाराबंकी में छः सौ से लेकर सवा छः सौ रुपये, छः सौ तीस रुपये तक बिक रहा है, जो राजेंद्र वन आलू होता है। अब इसमें जो भाड़ा है वो किसान ही देगा। और अगर जो बीज की क्वालिटी के आलू, अच्छा बीज है, बढ़िया बीज है, तो वो बिक रहा है पौने सात सौ रुपये तक भी बिक रहा है, साढ़े छः सौ से लेके। अब यहीं पे प्रयागराज की बात करें तो प्रयागराज में आज उन्नीस से बीस रुपये किलो जी फोर बिका है और सैंतीस स्थान में बिका है पंद्रह से सोलह रुपये किलो अच्छी क्वालिटी का, वीआईपी क्वालिटी का। अब अलीगढ़ की बात करें तो अलीगढ़ में सैंतीस स्थान बिका है सात सौ से लेके सवा आठ सौ रुपये, आठ सौ चालीस रुपये तक। और चिप्सोना बिका है साढ़े आठ सौ से लेके नौ सौ रुपये पैकेट और सूर्य बिका है नौ सौ से लेके नौ सौ अस्सी रुपये पैकेट। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट में जरूर बताना। और आज मैंने जो वीडियो बताया है, अगर आपके लिए इसमें जो भी कुछ अलग लग रहा हो आप नीचे कमेंट में बता सकते हो या हमारे व्हाट्सएप पे आप मैसेज कर सकते हो, अलग तरीके से आपको हम बता सकते हैं। तो जानकारी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना। वीडियो देखने के लिए नमस्कार, धन्यवाद।